तो youcanearn YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएँ।
हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसी जानकारी जो आपको बेहद पसंद आएगी। दोस्तों, अगर आप जल जीवन मिशन के तहत तकनीकी सहायक या फिर उन तेरह तकनीकी के पद पे तैनात हैं तो यकीनन आपको ये वीडियो को अंत तक देखना चाहिए। अगर नहीं भी हैं, अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं तो आप भी इस वीडियो को अंत तक देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जल जीवन मिशन के अंतर्गत कार्यों का टीम करेगी सत्यापन। दोस्तों, क्या आपको पता है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे लोगों की भर्ती सरकार कर चुकी है, चाहे वो संविदा के तौर पे हो, चाहे वो किसी और कॉन्ट्रैक्ट या टेंडर के तौर पे हैं। उसमें से ज़्यादातर लोग पैसों का गलत उपयोग करते हैं, यानी कि दुरुपयोग करते हैं। जैसा कि आपको पता है, सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना जल जीवन मिशन है, जिसके तहत जल सखी बहनों की नियुक्ति भी की गई थी। लेकिन कई जगहों पर जल सखी बहनें अपनी आजीविका नहीं चला पा रही या उनको काम नहीं मिल पा रहा है, या लेबर, प्लम्बर, मिस्त्री, राजगीर, कारपेंटर, इन लोगों की भी नियुक्ति की गई थी, लेकिन समय पर मानदेय ना मिलने की वजह से ज़्यादातर लोग परेशान हैं। जल जीवन मिशन के अंतर्गत जो भी काम कराए गए हैं, अब सरकार के द्वारा सत्यापन किए जाने का प्रावधान आ चुका है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से जल जीवन मिशन के अंतर्गत कार्यों का टीमें करेंगी सत्यापन और दोषी पाए जाने के खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप जल जीवन मिशन के तहत कुछ जानकारी अर्जित करना चाहते हैं तो यकीनन इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए। तो दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जल जीवन मिशन के अंतर्गत कराए गए कार्यों का टीम सत्यापन करेगी। मुख्य विकास अधिकारी केशव कुमार की अध्यक्षता में जल जीवन मिशन के अंतर्गत जनपद में कार्यदायी संस्थाओं द्वारा पेयजल हेतु बिछाई गई पाइपलाइन के लिए खोदी गई सड़कों के कार्य गुणवत्ता का सत्यापन के लिए जनपद स्तरीय गठित टीम के सभी सदस्यों के साथ बैठक आयोजित की गई। उन्होंने कहा कि हर घर जल की योजना के अंतर्गत प्रति परिवार को शुद्ध पेयजल निर्धारित मानक के अनुसार सौ प्रतिशत उपलब्ध कराया जाएगा। दोस्तों, आए दिन टाइफाइड टाइफाइड, थायराइड और तमाम पीलिया, जॉन्डिस, इस तरीके की बीमारियां गांव घर में फैलती रहती हैं। उसका एक न एक सोर्स और स्रोत जो है फैलने का कारण जो है वो पानी है। अगर आप साफ पानी नहीं पीते हैं तो यकीनन आप इन बीमारियों से बच नहीं पाएंगे। मुख्य विकास अधिकारी ने कहा कि जल जीवन मिशन के अंतर्गत हर घर नल योजना भारत सरकार की महत्वाकांक्षी योजना कार्य की गुणवत्ता के साथ लापरवाही को क्षम्य नहीं किया जाएगा, यानी कि क्षमा नहीं दिया जाएगा जिन्होंने भी धांधली की है। उन्होंने टीम के सदस्यों को निर्देश दिए कि जिन गांवों में काम पूरा हो चुका है उन गांवों में पहुंचकर भौतिक सत्यापन के निर्धारित मानकों के अनुसार कामों की रिपोर्ट से प्रतिशतता उपलब्ध कराएं। जल निगम ग्रामीण द्वारा पाइपलाइन बिछाने हेतु काटी गई सड़कों की गुणवत्ता पूर्ण सही किया जाए। दोस्तों, कई जगहों पर मैंने अपने गांव घर में भी देखा कि जो भी पाइपलाइन बिछाया गया है वो खड़ंजे चकरोट के बिल्कुल बीचों बीच बिछाया गया है। अगर खड़ंजा था तो ईंट हटा के बिछा दिया गया, उस पर सिर्फ मिट्टी डाल के छोड़ दिया गया है, जो कि बिल्कुल गलत है और बरसात के मौसम में लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। तो मेरा दोस्तों निवेदन है कि जो लोग भी इस टेंडर को कॉन्ट्रैक्ट को लेते हैं जल जीवन मिशन के तहत, वो लोग अपने काम को सौ प्रतिशत ईमानदारी और बहुत ही अच्छे तरीके से करें ताकि लोगों को समस्याओं का सामना ना करना पड़े। जल जीवन जल निगम ग्रामीण द्वारा पाइपलाइन बिछाने हेतु काटी गई सड़कों की गुणवत्ता पूर्ण सही किया जाए। पेयजल हेतु बिछाई जा रही पाइपलाइन के लिए काटी जाने वाली सड़क के पहले और पुनर्स्थापना मरम्मत का काम गुणवत्तापूर्वक एवं ससमय संपन्न होना चाहिए। जल निगम ग्रामीण के माध्यम से काटी गई सड़कों को पूर्व की स्थिति में लाने के लिए तत्काल पुनर्निर्माण मरम्मत कराने की कार्यवाही संपन्न कराई जाए, जिससे कि आम जनजीवन प्रभावित ना हो। जल जीवन कार्यक्रम के अंतर्गत पाइप पेयजल योजनाओं में पाइपलाइन बिछाने हेतु काटी जाने वाली सड़कों के पुनर्स्थापना मरम्मत के सत्यापन एवं योजना के अंतर्गत कराए जा रहे कार्यों की गुणवत्ता सुनिश्चित कराए जाने के संबंध में अधिकारियों की टीम गठित की गई है। मुख्य विकास अधिकारी ने बताया है कि जनपद में आठ सौ सत्तावन ओवरहेड टैंक बनेंगे। जनपद में पीएनसी इंफ्राटेक कार्य संस्था कर रही है। इस योजना द्वारा 10 वर्ष तक मेंटेनेंस का कार्य किया जाएगा। विभिन्न माध्यमों से लोगों को शुद्ध पेयजल प्रयोग के लिए जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि जैसी जहां सड़क थी काटने के बाद वैसी ही बनी होनी चाहिए। कार्य संस्था द्वारा कराए गए कार्यों का टीम मौके पर जाकर मानकों का सत्यापन करेगी। उन्होंने कहा कि सभी शासकीय भवनों में सौ प्रतिशत कनेक्शन होने चाहिए। तो दोस्तों, किस तरीके से आप देख सकते हैं, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि जल जीवन मिशन के तहत जो भी काम हुए हैं उस काम का सरकार सख्ती से सत्यापन करने जा रही। जो भी कॉन्ट्रैक्ट या लेबर या ठेकेदार या फिर तकनीकी सहायक इसमें लिप्त पाए जाएंगे, यकीनन उनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होगी। निवेदन करता हूं, अगर जानकारी अच्छी लगी, चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।
तो youcanearn YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएं सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं।